ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी संगत जी। गुरुजी के परिवार, guruji today blessings में आपका स्वागत है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें और साथ में लगे हुए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि डेली अपलोड होने वाले Bade Mandir वाले प्यारे से गुरुजी के सत्संग और ब्लेसिंग संगत जी आप तक पहुंच सकें। अपना सत्संग गुरुजी के इस प्यारे से चैनल पर अपलोड करवाने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर अपना सत्संग ऑडियो या वीडियो किसी भी फॉर्मेट में हमें भेज सकते हैं। जय गुरुजी। संगत जी, आज के सत्संग के अंदर ना आपको उन सब सवालों का जवाब मिलने वाला है जिसके लिए काफी संगत परेशान है। आपने इसका टाइटल ही देखा है ना कि कैसे आपको हर चीज गुरुजी क्लियर करेंगे और उन सब चीजों से आपको बचना कैसे है, वो भी महाराज आपको रास्ता देंगे इस पूरे सत्संग में। सत्संग को लास्ट तक सुनिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। पता नहीं किसकी परेशानी का हल इस सत्संग के अंदर से निकल के आए। और ये सत्संग हमारे साथ शेयर किया है देवनाथ आंटी जी ने वेस्ट बंगाल से। मैं दिल से उनका शुक्राना करता हूं कि उन्होंने गुरुजी से आज्ञा लेकर गुरुजी के इस प्यारे से चैनल पर अपना सत्संग शेयर किया। चलिए सत्संग स्टार्ट करते हैं। जय गुरुजी।
जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। गुरुजी महाराज को कोटि कोटि प्रणाम और सारे संगत को भी प्यार भरा नमस्कार। मैं वेस्ट बंगाल अलीपुरद्वार डिस्ट्रिक्ट से बोल रही हूँ। गुरुजी आप सबके पास किस रूप में है पता नहीं, पर मेरे लिए तो सब कुछ है। शुक्राना गुरुजी महाराज को मेरे जीवन की हर चीज़ के लिए, हर सुख के लिए, जीवन की हर सांस के लिए शुक्राना गुरुजी महाराज को। थर्टी फर्स्ट मार्च को पांच वास्प यानी बोलता जिसको कहते हैं, मेरी घर में आई और रात को एक बजे के करीब और चारों मर, पांच मर गई। तो इस तरह से जब से मेरी घर बनी है ये हर रोज़ कम से कम एक दो करके ऐसे आ, मर रही है। जो विषैला इंसेक्ट्स है, मधुमक्खी की ऑपोजिट है वही। मुझे नहीं पता, शायद हमारी कोई अब कष्ट उनके उनके ऊपर जा रही है। शुक्राना गुरुजी महाराज को। मुझे तो देख के ही डर लगता है, पता नहीं क्या बात है। और एक चार चौबीस शिव मंदिर में मैं गई, मंडे थी उस दिन। गुरुजी ने कहा सत्संग में ये तुमको करनी, सत्संग में बोली कि ये तुमको करनी है, मंदिर जाना है। शुक्राना गुरुजी, शुक्राना, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी।
शिव शिवा की रूप में दर्शन दी मंडे को। शुक्राना गुरुजी। मंगलवार को चूरमा की लड्डू चढ़ाने कहा था, पर मैंने ठीक से देखा नहीं या फिर भूल गई, पता नहीं, पर लड्डू और पंजीरी चढ़ाई हनुमान मंदिर में जो पहले चढ़ाई थी। शुक्राना गुरुजी, और जो गलती की है इसके लिए क्षमा करना। अगले मंगलवार को ज़रूर कोशिश करूँगी चूरमे की लड्डू चढ़ाने की। गुरुजी ने कहा मैं चौखट पे पहरा लगाती हूँ मंडे को satsang में। मुझे मैसेज की पूरी मंगलवार सुबह से शाम तक एक पत्ते की कलर की बटरफ्लाई रूप में मेरे घर की चौखट के पास बैठी रही एक बटरफ्लाई। शुक्राना गुरुजी। उसी दिन गुरुजी ने कहा शाम तक एक खुशखबरी मिलेगी जो मेरी दुखों की बजाय है, जिसने मेरी दुख देने के पीछे बज, वजह बन के है। तो उसी दिन शाम को, मंगलवार शाम को मेरी एक मौसी की बेटे आई ये बोलने के लिए कि मेरी बहन की ज़िंदगी में बहुत ही उथल पुथल मची है। शुक्राना गुरुजी। मुझे इसके बारे में उतना शक नहीं थी, पर गुरुजी ने प्रूफ करके दिखाई और गुरुजी ने कई satsang में मुझे कई बार और सपना दर्शन में भी दिखाई कि मेरी मौसी मेरी दुख की कारण है। शुक्राना गुरुजी। मेरी मौसी और मेरी माता की या मेरी बीच ऐसे कोई कर्म के कनेक्शन है जो जिस मौसी को मैं अपनी ही माता समझती थी वो मेरी दुश्मन निकल आई। शुक्राना गुरुजी। गुरुजी ने कहा ये सारे रिश्ते नाते तू छोड़ दे, मैं हूँ तेरी साथ। शुक्राना गुरुजी। कई बार satsang में इशारा दी थी पर मुझे उतना वो नहीं लगी थी, और जो रिश्ता इतनी गहरी थी अचानक तोड़ना भी मुश्किल पड़ जाती है, क्योंकि उनके पास मेरी कुछ सोने भी पड़ी थी, वो मुझे ले मैं लेके फिर उनको मना किया कि आप एक साल तक मेरे घर में मत आना, और तो कुछ कह नहीं पाती थी, क्या बताऊँ। तो शुक्राना गुरुजी। गुरुजी आप ही कुछ ऐसा करो कि सारे रिश्ते टूट जाए। और आपकी मना करने के बावजूद वहाँ जाने के लिए मुझे क्षमा करना, आगे ऐसा नहीं होगा। शुक्राना गुरुजी। पिता के बारे में बार बार satsang आ रही थी, पिता की देखभाल करने की, तो बुधवार पिता के पास गई थी। गुरुजी की इशारा नहीं थी, पर गुरुजी को बता के गई थी पिता से, गुरुजी को बता के गई कि पिता से फिर भी लड़ाई हुई।
मेरे गुरु को लेकर। हमेशा गुरुजी महाराज को और भी दो बार सॉरी दो बार पिता ने उल्टी सीधी बोली थी, क्योंकि वो कर्मकांड में विश्वास करती है, गुरुओं में नहीं। क्षमा कर देना गुरुजी महाराज, क्योंकि वो पहले भी हम, जो मेरी पहली सदगुरु थी उनके बारे में भी ऐसे ही वो अपशब्द बोलती थी। तो मैंने कहा मैं किसी मेरी गुरुजी महाराज और गुरु के बारे में निंदा मैं नहीं सुनूंगी। कहते हैं गुरु ब्रह्मा और विष्णु महेश होती है, आप हम दोनों क्यों लड़ रहे हैं गुरुजी, गुरु को लेकर, ईश्वर को लेकर, हम दोनों के बीच इसको लेकर क्या कौन सी ऐसी लड़ाई है। पर उसने नहीं मानी, फिर भी बोलने लगी तो पता नहीं मुझे क्यों गुस्सा आ गई, मुझे नहीं पता गुरुजी ये मेरी गलती हुई थी या नहीं, पर मैंने गुरुजी का जो लॉकेट स्वरूप उनके गले में थी वो मैं खुल के लेके आ गई। पता नहीं मुझे क्या हो गया, मैं उनके गले से उतार कर लेके आ गई। और उसने बोलने लगा कि मैंने अपनी अंकल, एक अंकल को भी लॉकेट स्वरूप दी थी, एक हफ्ते के बाद उसकी डेथ हो जाती है। वो कहती है कि लॉकेट पड़ने की वजह से फिर कि उनकी डेथ हो गई। तो मुझे बहुत बुरा लगा और मैं उनको लेके चली आई। दोनों ही लॉकेट अंकल के घर भी गई और वो भी लेके आ गई। मुझे नहीं पता गुरुजी ऐसे करना ठीक है या नहीं, पर मेरी गुरुजी महाराज को जिसने मुझे ज़िंदगी दी है, हर सांस हर लम्हे हर खुशी दी है मुझे, मेरी हर मुसीबत से मेरी साथ खड़ी है, मैं उसके अपमान सह नहीं पाई। गुरुजी मुझे गुस्से आया, इसलिए भी मुझे क्षमा करना। शुक्राना गुरुजी मेरी हर पल रक्षा करने के लिए। मैसेज भी दी थी गुरुजी ने, जो लोग कभी नहीं मेरी कदर करते हैं तो उनके साथ मेरी रिश्ता नहीं रखना चाहिए। पर कुछ मैं कुछ किसी भी रिश्ते निभाने नहीं गई थी, बस दोनों ही स्वरूप कलेक्ट करना था और पिता से मिलना था। गुरुजी मुझे क्षमा कर देना, फिर भी अगर मुझे कोई गलती हुई तो। मैं <clears throat> गुरुजी महाराज मेरे घर में पहरे लगा के रखा है, हर वक्त मेरी साथ चलती है गुरुजी बटरफ्लाई रूप में। गुरुजी ने कहा मैंने तेरी और तेरी बच्चे का हाथ पकड़ के रखा है, गिरने नहीं दूंगा, हारने नहीं दूंगा। शुक्राना गुरुजी। जिनको तेरी कदर नहीं उन रिश्तों को छोड़ दे। फिर से मैसेज किया, वो तेरे लिए ठीक नहीं। शुक्राना गुरुजी। बृहस्पतिवार मेरी घर में चाय पीने आएगी, गुरुजी ने मैसेज की थी। छोटी छोटी बच्चे तो आई थी, पर दो वृद्ध भी आई थी जो मेरी मौसी की गांव की ही है।
कीर्तन के लिए पैसे लेने आई थी, तो उनको मैंने अदरक और इलायची डाल के चाय पिलाने के लिए बोली थी, तो मैंने उसको ऐसी चाय बना के पिलाई बिस्किट के साथ। शुक्राना गुरुजी। गुरुजी को कई <clears throat> कॉफ़ी चढ़ाई थी, उनको अदरक और इलायची चाय बिस्किट दी थी। गुरुजी को फिर उसी वक्त दी थी, तो उस वक्त इलायची चाय नहीं दी। तो कभी चाय भी कॉफ़ी इलायची चाय भी चढ़ाती हूँ, कभी कॉफ़ी चाय भी गुरुजी को चढ़ाती हूँ। शुक्राना गुरुजी। गुरुजी ने कहा अपने बच्चे की चिंता मत कर, टेंशन छोड़ दे, कुछ भी होती है तो मैं रोती रहती हूँ गुरुजी गुरुजी कह के। रात भर उठती हूँ, फिर नींद आ जाती है, मंत्र जप भी नहीं होती है, नींद भी नहीं होती है, पर एक भयानक एक्सपीरियंस से मैं गुजर रही हूँ। गुरुजी को पता है। संगत जी सबको माफ़ करो, चाहे वो कितनी भी बुरा करे। मुझे भी बहुत गलती हो रही है, मैं अपने आप को सुधार नहीं पा रही हूँ। मेरी इस गलती की सज़ा भी मिल रही है। आ, आज फ्राइडे मेरी हाथ मिक्सी मशीन के अंदर चली गई थी, और जो कि एक जो रवि की उंगली होता है, चौथा उंगली, वो, वो मिक्सी की अंदर चली गई थी, क्योंकि उसकी ढक्कन जो है वो चल गई थी और मैं देखते ही देखते उंगली पहले चली गई, हाथ चले गए तो वो कट गई, पर फिर भी मसाला नहीं बनी गुरुजी की कृपा से। पर बहुत ही ब्लीडिंग हुई, अभी भी हो रही है। अभी एक हॉस्पिटल में गई थी, दूसरे में जाऊंगी। गुरुजी ने कल ही एक सत्संग सुनाई थी, पर मैंने कल उस सत्संग सुन नहीं पाई। आज देखी तो उंगली कटने की ही थी। इससे पहले भी जिस दिन मैंने मोबाइल खोई थी, उसी दिन सुबह मुझे एक मोबाइल खोने की आ, मैसेज भी थी, पर मुझे उस वक्त याद ही नहीं थी, वो खो गई। और जिस आ, आ, जब मैं गुरुजी के पास आ, रोते रोते आई और गुरुजी से प्रार्थना की और हॉस्पिटल गई, गुरुजी बटरफ्लाई रूप में मेरी साथ ही चल रही थी। तो मैं कुछ आलू छोले की सब्जी और फूल वो फूल के तो नहीं, वो क्या बोलती है जो तेल में पकाती है फुलके जैसी, वही बना रही थी, तो पूरी बनाई थी। तो उसको बांटने के लिए क्योंकि ये पितृपक्ष चल रहा है तो पितरों के लिए। तो सब्जी बनाने से पहले ही हाथ कट गई, पर फिर भी उंगली पूरी तरह से काटने से बचा लिया गुरुजी ने। शुक्राना गुरुजी। गुरुजी ड्रैगन फ्लाई रूप में भी कई महीनों से मेरे घर के सामने पहरा दे रही थी, पर आज नहीं है एक भी बटर एक भी ड्रैगन फ्लाई। पर मुझे भी इस बात का वो हो रही थी कि ये ड्रैगन फ्लाई हमारी पहरा दे रही है, पर उत ड्रैगन फ्लाई की विषय में उतना सत्संग नहीं आई तो समझ नहीं पा रही थी। पर शुक्राना गुरुजी जो इतनी पहरा दे रही थी। गुरुजी और एक पीकॉक की कलर की तरह एक पंछी के रूप में भी मुझे कई दिन दर्शन दिए, जो एक ख़ास तरीके की पंछी है। तो वो अभी दो चार दिन से दिखाई नहीं दे रही है, पर वो भी उस रूप में भी दर्शन दे रही है, जिसकी गला ब्राउन कलर की है और पीछे मयूर की कलर की है। तो शुक्राना गुरुजी। और गुरु कबूतर रूप में भी वाइट कबूतर, एक ब्लैक कबूतर, एकदम से ब्लैक कबूतर, और बाकी printed white and ash colour में तो है ही, पर एक पूरी तरह से ब्लैक कबूतर। और वो तो मेरी घर में बहुत ही ब्लैक मैजिक की, मेरी जीवन में बहुत ही ब्लैक मैजिक की प्रभाव से बहुत और बहुत कुछ चल रहा है जो भयानक एक्सपीरियंस है मैं गुजार रही हूँ। तो उसमें ब्लैक बटरफ्लाई बहुत दिखती है। जब भी मैं गुरुजी के पास जाती हूँ तो रास्ते में मुझे ब्लैक बटरफ्लाई नहीं दिखते, पर जैसे ही मैं घर आती हूँ या फिर कोई नेगेटिव लोग मेरे घर में प्रवेश करते हैं तो ब्लैक बटरफ्लाई दिखती है। तो ये ब्लैक बटरफ्लाई मुझे लगता है कि बहुत ही नेगेटिव पर्सन्स, नेगेटिव एनर्जी को शो करने के लिए ही गुरुजी महाराज उस बटरफ्लाई रूप में आती है। शुक्राना गुरुजी, इतने दिन ड्रैगन फ्लाई रूप में भी मेरे ऊपर वो दे रही थी। एक दिन गेट में भी आके वो करके गई, blessings दे के गई। और आ, कल कई बार गुरुजी महाराज बटरफ्लाई रूप में मेरी किचन में, मेरी घर की राइट साइड में यानी दक्षिण की तरफ, मेरी गेट की तरफ और मेरी नॉर्थ ईस्ट की तरफ भी बहुत सारी चक्कर लगा के गई। शुक्राना गुरुजी। गुरुजी महाराज एक स्पेशली बहुत कुछ ख़ास तरीके की पंछी के रूप में भी आती थी, वो विंटर में आती थी। और मेरी नॉर्थ ईस्ट में जो पौधा है, फूल है, उसमें वो आकर बैठती थी, जिसकी गला पूरी ही रेड कलर में है, छोटा छोटा पंछी है और बाकी कलर ऐसे ही है।
उतना तो अभी याद नहीं है। तो छोटी छोटी पर उनकी पूरी हाफ गले से वो रेड कलर की है। तो वो मुझे मेरे घर की कोने में ही और बाहर दो बार ही दिखाई दी। तो शुक्राना गुरुजी, जो बाद में मुझे जो मैसेज में फ्लैश हुई, जो कि गुरुजी महाराज के साथ ही वो दिखाई दे रही थी। तो उस रूप में भी गुरुजी महाराज कहते हैं तुमको क्या पता मैं किस किस रूप में तुम्हारे साथ चल रही हूँ। तो शुक्राना गुरुजी। गुरुजी महाराज मुझे ऐसे लगता है कि बहुत सारे रूप में हमारे साथ चलते हैं, हमारी रक्षा करते हैं, पर मैं हूँ बेवकूफ़, फिर भी भूल जाती हूँ। और एक्चुअली मैं थोड़ी सी डिप्रेशन में भी हूँ, बहुत ही ख़तरनाक सिचुएशन से गुरुजी ने मुझे निकाली है, तो इस वजह से अभी भी कंप्लीट ठीक नहीं हुई हूँ, अभी भी डिप्रेशन में हूँ थोड़ी बहुत। तो इसलिए और मैं भूल जाती हूँ। गुरुजी कहते हैं कि मेरे ब्रेन को बांध के रखा है और गुरुजी उसको रिवाइव कर रहा है धीरे धीरे। तो मैं भूल गई थी कि ये मिक्सी मशीन की बात भी, तो उंगली चली गई। तो मिक्सी मशीन को जो इलेक्ट्रिक प्रॉब्लम है इसको मैं भूल गई थी। इलेक्ट्रिक लोग घर में आई फिर भी उससे ठीक कराने भूल गई। ऐसे ही मैं बहुत सारी चीज़ भूल जाती हूँ और उसी वक्त कुछ ना कुछ घट जाते हैं। शुक्राना गुरुजी आगाह तो करते हैं, बस मैं उसके साथ निभा नहीं पाती हूँ और टीनू नहीं सेट कर पाती। गुनाह तो मेरी ही है, कर्म भी मैंने की है और सत्कर्म भी मुझसे ठीक से नहीं हो रही है। गुरुजी की बातें जितनी सत्संग सुनने के लिए गुरुजी कहते हैं, बैठने के लिए कहते हैं, उतनी नहीं होती है। गुरुजी गुस्सा तो करती ही है और हाथ पकड़ के रखा है। गुरुजी के भरोसे ही मैं ज़िंदा हूँ, इतना मैं मुझे पता है। और गुरुजी कहते हैं वो सच है। और मेरी घर से बहुत सारी चीज़ निकाली है मैंने। और मुझे ये लगता है कि जो चीज़ सिर्फ हमारी जो हम हमारे ऊपर तंत्र मंत्र की किया हुआ चीज़ होता है उसे भी बाहर निकालने के लिए कहते हैं गुरुजी, और जो हमारे ऊपर नेगेटिव प्रभाव फैलते हैं जो चीज़ उसको भी बाहर करने के लिए कहते हैं। तो इसमें से मेरी घर में मेरी पहली साधना की जितनी सारी चीज़ थी मैंने सारे बाहर कर दी है कल घर के बाहर। गुरुजी ने कहा कि मेरी घर की सर्वनाश कर रही है, तो जिसने मेरी तप की सर्वनाश की है वो ऐसा भी कर सकता है कहीं भी बैठ के कि मेरी उसी जो यंत्र है मेरे पास बहुत सारे कई सारे यंत्र है जो शिव शिवा की ही है, उसको जो पुरानी है उसको भी मैंने बाहर निकाल दी है।
तो आगे जो भी आगे भी बताइए, सिंदूर है और मुझे पता है वो सिंदूर किसने दी थी, पर मुझे मिल नहीं रही है। मैंने ही रखा है पर कहाँ रखी है मुझे याद नहीं है, तो सिंदूर मुझे मिल नहीं रही है। तो ये सिंदूर भी मेरे ऊपर नेगेटिव प्रभाव फैल रही है, पर मुझे मिल नहीं रही है। मैंने तीन बार खाट खोली, दो बार अलमारी खोली, तीन बार पूजा की सामान खोली, पर वो मिल नहीं रही है। वो गुरुजी ने कहा तो ज़रूर होगा, क्योंकि मैंने इतनी बार ढूंढने के बावजूद भी कुछ जो मैंने खरीद के पहले रखी थी हनुमान जी के लिए, वो भी मुझे बाद में मिली। दो बार ढूंढने के बाद में तीसरी बार मुझे वो मिली, तो वो रहते हुए भी मुझे नहीं मिली थी पहली दो बार। तो ये सिंदूर भी कहीं है और मैंने खुद ही रखा है, पर कहीं नहीं मिल रहा है। गुरुजी आप ढूंढ के दो, मैं तो ढूंढ भी नहीं पा रही हूँ। शुक्राना गुरुजी, शुक्राना। ये जो जंत्र तंत्र या फिर कुछ भी होता है, हमारी पहले की टाइम की होती है और हम उसको लोकेट नहीं कर पाते, वो उतनी गौर से नहीं देखते हैं, पर वक्त के कुछ ऐसे खेल भी हो जाता है, वही हमारे ऊपर बुरा प्रभाव देना शुरू करते हैं, तो उसको निकलना बहुत ज़रूरी होता है मेरे ख्याल से, मैं जितना समझ पाती हूँ। तो शुक्राना गुरुजी हर बात के लिए, शुक्राना शुक्राना। मेरी हाथ को रख, फिर काटने के गुरुजी ने मैसेज किया कि छोटा मैं काट दिया, बड़ा कुछ होने वाला था। और सबसे बड़ी बात ये थी कि आज मेरी गुरुजी की मंदिर में जाने की टिकट थी, जो मैंने अब गई भी नहीं और टिकट के कैंसिल भी नहीं कराई, तो डर के मारे अब गई नहीं, क्योंकि हर साल मेरी एक्सीडेंट होता है, तो इसलिए मैं अब डरती हूँ, बहुत डरती हूँ। तो ये बड़ा मंदिर जाने की मेरी जो ये कोशिश थी ये फ्लॉप हो गई। गुरुजी कभी बुलाएंगे तो फिर से जाएंगे। शुक्राना गुरुजी, शुक्राना शुक्राना कि बड़े चीज़ को छोटे में काट देने के लिए। बड़ा भी कुछ हो सकता था, क्योंकि मैं इस बात को देख रही हूँ कि मेरी गुरु, गुरु की दी हुई शक्ति, गुरु की चीज़ें, गुरु की यंत्र, गुरु की सुपारी, गुरु की धागा, गुरु की सिंदूर, सब कुछ फेंकने कह रहा है और फेंक फेंक रही हूँ मैं। तो शायद इन सारे चीज़ों को जिसने ये इतना भयानक मेरे ऊपर वो तंत्र किया किया है, तो उसने उसी चीज़ को पलट के रखा है, यानी मेरे ही ख़राब करेगी, तो उनको भी फेंकना पड़ रहा है। तो आप समझ ही सकते हो वक्त की सब कुछ खेल होता है, और हमारी सहने की शक्ति और हमारी गलती सुधारने की। शुक्राना, आगे कितनी होगी पता नहीं। शुक्राना गुरुजी हर चीज़ के लिए, हर।
और लाइफ को सेव करने के लिए, शुक्राना पहरा देने के लिए, साथ निभाने के लिए, हर सांस के लिए, हर निवाले के लिए, ज़िंदगी के लिए, हर पल के लिए, हर शान के लिए, नींद के लिए, खाने पीने सब कुछ लिए, सब उन्हीं के दिए हुए ही ये ज़िंदगी, ये बॉडी, ये सांसें, सब कुछ। शुक्राना शुक्राना शुक्राना। और मैंने कुछ भी गलती की है तो मुझे क्षमा कर देना गुरुजी महाराज। मैं जन्म जन्म आपके आगे हारूँ, आपकी जय जयकार हो, आपकी जय जयकार हो, पूरी सृष्टि में आप ही की जय जयकार हो, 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 आपकी जय जयकार हो गुरुजी महाराज। शुक्राना शुक्राना।